Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट मैथ्स का lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों। और ये जो मैथ्स का lecture video है, ये जो आप लोग काफी दिनों से डिमांड कर रहे थे, यानी कि 5th standard के मैथ्स के वीडियो की, तो फाइनली आज मैं वो वीडियो आपके लिए लेकर आ गया हूं। तो दोस्तों, जैसे कि आप लोग का डिमांड आ रहा था, काफी लोगों ने मुझे पर्सनली मैसेज किया एंड बोला कि सर आप सेवन टू इलेवेंथ का वीडियो बनाते हो, लेकिन जो 5th and six के स्टूडेंट्स है, जो आप लोग के शायद छोटे भाई बहन होंगे या फिर कुछ ऐसे जो स्टूडेंट थे, वो लोग के भी कुछ कमेंट्स आ रहे थे कि सर स्टार्ट करो। मुझे पता है बहुत कम ऐसे स्टूडेंट है, गिने चुने स्टूडेंट्स है, बट फिर भी मैं उनके लिए एक्स्ट्रा एफर्ट लेने के लिए तैयार हूँ। तो बेसिकली हम क्या करेंगे, हमें जब भी लाइक मौका मिलेगा, क्योंकि बेसिकली हमारा शेड्यूल बहुत पैक है, सेवन से हम लोग इलेवन तक के जितने भी वीडियोस बनाते हैं वो पूरा पैक है। लेकिन आपको बता दूं कि 5th standard and six standard के भी वीडियोस आज से हम बनाने जा रहे हैं दोस्तों। तो जल्द से जल्द साइंस एंड मैथ्स का सिलेबस हम लोग कंप्लीट करा देंगे। एक एक वीडियो हम लोग एक एक चैप्टर खत्म करेंगे। तो बेसिकली आपको बस इतना ही बताना था। तो अगर आप ये स्टूडेंट हमारे पहले से ही हो, आप हमारे वीडियोस देख रहे हो, तो उन तक जरूर से पहुंचा देना जो इस वक्त 5th and six standard में होंगे या फिर होने वाले होंगे, तो जरूर तक पहुंचा देना, बहुत ही हेल्प मिलेगी। क्योंकि आप लोग को तो हर एक कंटेंट आपको मिल ही रहा है और आगे भी ऐसे ही मिलता रहेगा जो सेवन से इलेवेंथ के बीच में है। लेकिन जो लोग 5th and six है तो उनके बारे में भी थोड़ा सोचो, आप लोग के छोटे भाई बहन है तो उन तक भी ये वीडियोस पहुंचा देना, ताकि उनको भी हेल्प हो जाए और उनको भी कहीं और जाने की जरूरत ना पड़े और हमारे इस चैनल पे ही सब कुछ उनको मिल जाए। ठीक है दोस्तों, शुरुआत करते हैं। तो आज जो मैं उनके लिए लेकर आ गया हूँ दोस्तों, वो है 5th standard का मैथ्स का वीडियो, जो कि आपको पता है कि बहुत सिंपल तरीके का मैथ्स होता है। ठीक है, और जो थोड़े बड़े स्टूडेंट्स हैं, अगर उनको अपना कंसेप्चुअल नॉलेज पुराना अगर क्लियर करना है तो आप भी वीडियो देख सकते हो, आपको बहुत ज्यादा हेल्प मिलेगी। तो आज जो वीडियो होने वाला है 5th standard के मैथ्स का वीडियो होने वाला है, और मैं सिखाने वाला हूं उनका Chapter No 1, जिसका नाम है Roman Numerals. ठीक है, रोमन नंबर्स भी बोलते हैं इसको, न्यूमेरल्स का मतलब है। तो रोमन नंबर्स क्या होता है वो मैं बताऊंगा, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहेंगे, वो सभी चीज मैं क्लियर करा दूंगा, और प्रॉब्लम सेट जो होगा उनका प्रॉब्लम सेट नंबर 1, ठीक है, वो मैं करा दूंगा। तो ये आज आपका पूरा का पूरा चैप्टर खत्म कर दूंगा। छोटा सा चैप्टर है, एक ही प्रॉब्लम सेट के अंदर इसको मैं कंप्लीट करा दूंगा। तो आज का वीडियो इंपॉर्टेंट है, वीडियो को एंड तक देखना, बिल्कुल स्किप मत करना। ठीक है दोस्तों, तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहली बात तो what do you mean by Roman numbers या फिर Roman Numerals होता क्या है, इसके बारे में मैं चर्चा करूंगा। ठीक है, Roman Numerals या फिर नंबर आप बोल सकते हो इसको। ठीक है, तो जैसे देखो, हमने बचपन से लाइक जब हम लोग छोटे थे, पहले में थे, दूसरे में थे, तो हमने जरूर ये वर्ड सुना होगा, that is 1 2 3 4 5 6। ये क्या होते हैं? नंबर्स होते हैं। लेकिन ये नंबर्स कौन से होते हैं ये आपको पता है क्या? ये नंबर्स को हम लोग क्या बोलते हैं? इंटरनेशनल नंबर्स। हम लोग क्या बोलते हैं इस चीज को? इंटरनेशनल नंबर्स बोलते हैं। ठीक है, लेकिन ये जो चीज है वो इंटरनेशनल नंबर से वैसे ही सेम क्या होता है, रोमन नंबर्स भी होते हैं, ये भी आपको ध्यान में रखना है। तो रोमन नंबर्स की अगर मैं बात करूं किस तरह से दिखते हैं रोमन नंबर्स, तो मैं ये आपको बताने वाला हूं। तो Roman numbers is denoted by ऐसे, जैसे आपने देखा होगा this is first, ठीक है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं 1, ठीक है, वैसे ही दो लाइन अगर आ गए तो इसको बोलते हैं टू, ठीक है। देखो मैं सिखा रहा हूं, सीखो ध्यान से, कुछ नहीं है इसमें, बहुत सिंपल है, बस आपको याद रखना है। जैसे हम लोग वन लिखते हैं तो इस प्रकार हो गया, टू लिखते हैं तो दो लाइन आ गया, फिर तीन लिखेंगे तो एक दो और तीन लाइन आ जाएगा, और इसको ऐसा नीचे से और ऊपर से पैक कर दो, तीन हो गया, थ्री नंबर हो गया। फोर के लिए क्या करना पड़ता है, एक लाइन कर दो और आगे वी लिख दो। अब ये वी क्या है, वी का मतलब एक्चुअल में होता है फाइव, ठीक है। जैसे हम लोग ये फाइव लिखते हैं, ये वाला फाइव है, वैसे ही फाइव के लिए हमें लिखना पड़ता है वी, ये वी लेटर लिखना पड़ता है इस प्रकार से, इसको फाइव बोलते हैं। तो ये फाइव है, तो अगर मुझे फोर लिखना है तो फोर के लिए क्या करना पड़ेगा, एक लाइन में पहले ही खींच दूंगा उसके, तो ये बन जाएगा फोर। क्या बन गया, ये फोर बन गया। तो ये जितना चीज याद रखने वाला चीज है उतना प्रैक्टिस करने वाला भी चीज है। बार बार प्रैक्टिस करोगे तो अगर आप पांचवी में हो, शायद पहली बार अगर ये देख रहे हो, अगर ये पढ़ चुके होंगे तो आपको ऑब्वियसली आपको डेफिनेटली समझ में आ जाएगा, लेकिन आप पहली बार अगर पढ़ रहे हो थोड़ा सा टाइम जाएगा, प्रैक्टिस जाएगा, लेकिन आप समझ पाओगे, ठीक है। तो ये हो गया वन टू थ्री, ये पांच याद रखना। और चौथे के लिए क्या करना पड़ता है, आपको पांच के आगे एक लाइन पहले खींचना पड़ता है, तो ये हो गया फाइव। वैसे सिक्स अगर आपको लिखना हो तो सिक्स कैसे लिखोगे, ये हो गया फाइव और उसके आगे अगर एक लाइन लिखोगे तो ये हो गया सिक्स। समझ में आया। सेवन कैसे लिखोगे, ये हो गया फाइव और उसके आगे अगर दो लाइन लिख जाओगे तो ये क्या हो जाएगा सेवन, क्योंकि we know that five और टू सेवन होता है। फिर एट अगर लिखना होगा तो ये हो गया फाइव सिक्स सेवन और एट, ये हो गया एट। फिर नाइन अगर लिखना होगा तो आपको टेन के आगे वाला एक चीज लिखना पड़ेगा, तो टेन पहले समझ लो। तो ये होता है एक्स, एक्स का मतलब होता है टेन। एक्स अगर आप लिख देते हो इस तरीके से, एक्स लिखो और ऊपर नीचे पैक कर दो, जो कि जरूरी होता है Roman Numerals में। ये हो गया टेन, तो टेन के एक आगे अगर एक लाइन खींच दो आप, तो ये टेन बना दिया और उसके आगे एक लाइन खींच दिया, पहले उसके पहले एक लाइन खींच दिया, तो ये बन गया नाइन और ये बन गया टेन। समझ में आ गया। तो ये दस तक ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर दस तक आप प्रैक्टिस कर लोगे और दस तक आपको याद हो जाएगा तो डेफिनेटली इसके आगे के जो भी चीज रहेंगे वो ऑटोमेटिकली आप कर पाओगे। क्लियर है दोस्तों? तो और कुछ एग्जांपल के साथ मैं कराने वाला हूं, सीधा मैं प्रॉब्लम सेट के ऊपर चलूंगा, लेकिन आप एक बार और समझ लो, यहाँ पे हमारे पास टाइम बहुत है और आपको समझाने के लिए लाइक मैं कुछ भी कर सकता हूं, तो इसके लिए यहाँ पे आपको ध्यान से समझना होगा। तो जैसे कि मैं बात बोल रहा हूं यहाँ पे कि आपने अब तक ये नंबर सीखे, कौन से नंबर सीखे बचपन से लेके, आपने देखा कि इसको हम लोग क्या बोलेंगे, वन, इसको बोलेंगे टू, इसको बोलेंगे थ्री, इसको बोलेंगे फोर, इसको बोलेंगे फाइव, ये याद रखना है। ये हो गया six seven eight, this is nine and this is ten. तो आपको याद कैसे रखना है, वन के लिए एक सिंगल लाइन, ठीक है, और ऊपर नीचे पैक करना है इस प्रकार से, समझ लो ये वन है तो ऊपर एक लाइन और नीचे एक लाइन, तो ये पैक हो गया, ठीक है। तो ऐसा पैक करना है उसको जरूरी होता है, ठीक है। तो वन, फिर दो के लिए दो लाइन, तीन के लिए तीन लाइन, चार के लिए आपको क्या करना है, पांच के आगे यानी पहले ही एक लाइन और खींच देना है, तो ये हो जाएगा फोर। फाइव के लिए अब वी बना दो, पैक कर दो, हो गया फाइव। सिक्स लिखना है तो फाइव लिखने के बाद अगर एक लाइन खींचोगे तो सिक्स हो गया। फाइव लिखने के बाद दो नंबर दो लाइन खींच दोगे सेवन हो जाएगा। फाइव लिखने के बाद तीन लाइन खींच दोगे तो एट हो जाएगा, ठीक है। अब नाइन के लिए तो ऐसा चार लाइन तो है नहीं, नाइन के लिए ऐसा चार लाइन है नहीं, तो नाइन के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, टेन के पहले, टेन के पहले एक लाइन खींचना पड़ेगा, तो ये नाइन हो जाएगा, ठीक है। टेन वाला सिंबल एक्स है, एक्स को हम लोग टेन बोलते हैं, याद रखना, एक्स का मतलब होता है टेन। तो अगर मुझे इसको नाइन लिखना होगा तो नाइन के लिए मुझे एक लाइन आगे खींच दो, ये हो गया नाइन।
समझ में आ गया। वैसे ही आगे हम लोग ने x लिख दिया तो 10 हो गया, और 11 लिखना हो तो कैसे लिखोगे आप, तो x के आगे एक लाइन खींच दो, ये 11 हो गया। X के आगे दो लाइन खींच दो 12 हो जाएगा। X के आगे तीन लाइन खींच दोगे तो 13 हो जाएगा। समझ में आ गया। 14 लिखना है तो 14 के लिए कैसे लिखोगे, x के आगे आपको 4 लिखना पड़ेगा, और 4 कैसे लिखते हैं, that is this is 4, यानी कि x 1 और ये 5, तो ये हो गया 14। वैसे 15 लिखना होगा तो x हो गया 10 और 15 के लिए मतलब 5 के लिए v, तो ये हो गया 15। वैसे 16 के लिए क्या हो जाएगा, x v और 1, ये हो गया 16। समझ में आ रहा है। तो ऐसे ही हम लोग बढ़ते रहेंगे आगे और आपको हर एक चीज समझ में आएगा। तो कुछ जो एग्जाम्पल है यहाँ पे मैं कराने वाला हूँ, पहले वो एग्जाम्पल समझ लो, और एक जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो मैं कराने जा रहा हूँ अभी इसको रफ करने के बाद वो ध्यान से देख लो। उसके बाद सीधा मैं प्रॉब्लम सेट जो होता है आपका रियल में वो मैं आपको कराऊंगा, ठीक है। तो जो आपके बुक में प्रॉब्लम सेट होता है वो हम लोग कराएंगे आपके लिए, तो ध्यान से देखना दोस्तों, ठीक है। भले ही आप छोटे हो लेकिन ये चीज आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ध्यान से देखना। और अगर ये कोई बड़ा बच्चा देख रहा है, यानी कि जो हमारे पुराने स्टूडेंट है लाइक सेवेंथ वाले एट्थ वाले, तो इनको तो बहुत सिंपल लग रहा होगा, लेकिन दोस्तों सच में यही चीज़ आपने भी सीखा है, तो इसको बिल्कुल हंसना मत और अंडर एस्टिमेट मत करना, क्योंकि यही चीज़ आपका बेस बनाया है, आपका स्ट्रॉन्ग जो बेस हुआ है वो इसी चीज़ के वजह से हुआ है। तो जो आप अभी पढ़ रहे हो सेवन्थ में चाहे एट्थ में, वो आपके लिए बेस है, तो आगे जब जाओगे तो आपको वो सब चीज़ ईजी लगेगा। तो ये चीज़ जो है दिमाग में ध्यान लेना, हर चीज़ जो होता है अपने अपने वक्त पर हार्ड लगता है, लेकिन जैसे हम लोग उसको प्रैक्टिस इतना अच्छे तरीके से कर लेते हैं तो हमें ईजी लगने लगता है, ठीक है। तो चलो और आगे बढ़ाता हूँ मैं। तो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जैसे मैं बता दूं, ये हो गया 1, याद रखना, इसको हम लोग बोलेंगे 1। जो जो इंपॉर्टेंट है वो बता रहा हूं, क्या क्या याद रखने की जरूरत है आपको। ये हो गया 2, ये याद रखना है आपको। फिर आपको 3 याद रखना है, ठीक है। उसके बाद आपको सीधा 5th याद रखना है, 5, ठीक है। क्यों 5 याद रखना है, जैसे कि 1 2 और 3 लिखोगे, 5 अगर याद है तो 4 बनाना सीख जाओगे। 4 के लिए आपको एक लाइन पहले खींचना पड़ेगा बस। उसके बाद 6 भी बना लोगे, 7 भी बना लोगे, 8 भी बना लोगे। 9 कैसे बनाओगे, उसके लिए आपको 10 पता होना चाहिए। इसके लिए x जो है वो इंपॉर्टेंट है याद रखने के लिए, जो इंपॉर्टेंट है याद रखने के लिए वो मैं लिख रहा हूं, बाकी आप लोग समझदार हो, ठीक है। तो 1 2 3 आपको समझ में आ गया, 5 इसे लिखते हैं, 10 आपको इस तरह लिखना है, और इसके बाद आता है 15। तो 15 के लिए आपको किस तरह लिखना है, इस तरह लिखना है, ठीक है, 15। उसके बाद आपको 20 अगर लिखना है तो डबल एक्स मार दो तो हो गया 20। 30 अगर लिखना है आपको, ठीक है, 30 कैसे लिखोगे, इसको मैं लिख दूं पहले 15, दिस इज 20। 30 अगर लिखना है आपको, यानी कि 3 बार एक्स बनाओगे, हो गया 30, ठीक है। समझ में आ रहा है दोस्तों मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं। वैसे ही आपको अगर याद रखना है कोई बड़ा चीज, जैसे कि अगर मैं बात करूं आपको अगर 50 लिखना है तो 50 के लिए 5 बार एक्स बनाओगे क्या, अच्छा लगेगा क्या बनाने में 5 बार एक्स? नहीं, बहुत लंबा हो जाएगा। मतलब 1000 लिखना होगा, अगर 1000 लिखना होगा तो आप क्या ये x x x x x x करते जाओगे क्या जब तक 1000 नहीं होता, इतना बड़ा कर पाओगे क्या नहीं? तो उसके लिए भी रूल बनाया हुआ है अलग से। तो अगर मैं बात करूं, समझ लो ये अगर ये 30 है ना, समझ लो, वैसे ही डायरेक्ट 50 लिखने का भी एक क्या होता है, एक रोमन नंबर होता है। तो अगर आपको डायरेक्ट 50 लिखना है, 50 नंबर को डायरेक्ट लिखना है, तो आपको सीधा सीधा एल लिख देना होगा। जैसे हम लोग एक्स लिखते हैं ना, एक्स, जैसे हम लोग ने एक्स लिखा 10 के लिए, वैसे 50 के लिए होता है एल, ये चीज याद रखना। वैसे ही आपको अगर डायरेक्ट 100 लिखना है तो दो बार एल लिखने की जरूरत नहीं, 50 और 50 दो बार एल लिखने की जरूरत नहीं, 100 लिखने के लिए डायरेक्टली आप सी लिख सकते हो। ये सब इंपॉर्टेंट चीजें याद रख लेना, क्योंकि ये अगर आप कोई बड़ा बच्चा भी देख रहा है तो ये प्रिपरेशन एग्जाम में पूछता है, आपके स्कॉलरशिप एग्जाम में पूछेगा कि रोमन नंबर में 100 को क्या बोलते हैं, आपके सामने ऑप्शन रहेंगे, एल बोलते हैं, सी बोलते हैं, एक्स बोलते हैं, क्या बोलते हैं, तो आपको लिखना पड़ेगा दोस्तों। तो इसीलिए मैं करा रहा हूँ ये सभी चीज, ताकि आपका जो कंसेप्ट होगा वो दोबारा क्लियर हो जाएगा और आपको क्या जाएगा, ज्यादा से ज्यादा 10 से 15 मिनट का टाइम जो है वो यूटिलाइज होगा, वेस्ट नहीं होगा, ये चीज यूटिलाइज होगा अगर आप देखते हो ध्यान से। तो वैसे ही 100 के लिए सी लिख दिया, वैसे ही अगर आपको डायरेक्टली 500 अगर लिखना हो, कोई पूछता है आपको कि रोमन नंबर में 500 को कैसे लिखेंगे, तो सीधा सीधा आप डी भी लिख सकते हो, ठीक है। डी अगर आप लिखते हो सीधा सीधा तो आपका ये वैल्यू 500 के बराबर हो गया। और एक और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, अगर आपको डायरेक्टली 1000 लिखना है, डायरेक्टली 1000 लिखना है तो आप सीधा सीधा क्या लिख सकते हो, एम लिख सकते हो उसको। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा कि क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज मैंने बताई है। तो 1 ऐसे, 2 ऐसे, 3 ऐसे, 5 ऐसे, ठीक है, 10, 15, 20, 30, 50, एल को ऐसे लिख सकते हैं, सी को ऐसे लिख सकते हैं, 100, 500 को डी लिखने का, 1000 को एम लिखने का। तो क्या कोई आपको अगर पूछता है which is the highest Roman number, तो आप सीधा बोल सकते हो कि M is the highest Roman number, जिसका वैल्यू जो होता है वो 1000 होता है, ठीक है। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये जितने भी कंसेप्ट है जो मैंने आपको बताई ये आपको समझ में आ गया होगा। तो अभी सीधा आपको लेकर चलता हूं प्रॉब्लम सेट की तरफ, यानी कि जो आपका एक्चुअली में प्रैक्टिस सेट जो होगा, जो हमके हमारे क्वेश्चंस हमारे जो बुक में पूछे हुए हैं वो हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। तो देखते हैं कौन कौन से टाइप के क्वेश्चंस पूछा है और इसको सॉल्व करवाते हैं आप लोग के लिए। बड़ा ही मजेदार है और इसको मजा आएगा हमें सॉल्व करने में भी। तो चलिए इस चीज को हम लोग सॉल्व करते हैं फटाफट से। तो पहले क्या करता हूं, ये बोर्ड को क्लीन कर देता हूं आपके लिए, ताकि हम लोग हेडिंग डाल सके हमारा प्रॉब्लम सेट नंबर 1 ऑफ पहला चैप्टर, फर्स्ट चैप्टर हमारा, जिसका नाम है Roman Numerals. ठीक है दोस्तों, उम्मीद कर रहा हूं आप सभी को मजा आ रहा होगा ये चीज पढ़ने में एंड काफी अच्छा आप प्यार भी दोगे इस चीज को, ठीक है। जरूर से सपोर्ट करना दोस्तों, भले ही हम लोग 5th के लिए लेकर आए तो, लेकिन सोचो दोस्तों कि 5th के बारे में भी कोई सोचता नहीं है। जिस, जिस प्रकार मैंने सेवन्थ एट्थ नाइन्थ के लिए चालू किया, जो कोई जल्दी सोचता नहीं था, क्योंकि मैंने जहां तक नोटिस किया कि जब मैंने स्टार्ट कर लिया उसके, उसको देख के काफी सारे लोगों ने स्टार्ट किया। लेकिन मैं चाहता हूं दोस्तों कि छोटे बच्चों के बारे में जो लोग ज्यादा सोचते हैं, क्योंकि वो हमारे भविष्य है, क्योंकि अगर उनका ही कंसेप्ट पहले से ही क्लियर करवा दिया जाएगा तो आगे उनको प्रॉब्लम ही नहीं होगा। लोग 10वीं को टारगेट करते हैं, 12वीं को टारगेट करते हैं, क्यों टारगेट करते हो यार? आप पहले से ही उनको बना दो ना, आप पहले से ही उनको फोकस करवाओ, तभी तो वो टेंथ और ट्वेल्थ में आते आते और स्ट्रांग हो जाएंगे। इसके लिए हम जो है हमारे छोटे बच्चों के ऊपर ज्यादा फोकस करते हैं, ताकि वो अभी से अगर कंसेप्चुअल नॉलेज और ज्यादा पढ़ाई करके अच्छे मार्क्स लेकर आए तो आगे उनका भविष्य ऑटोमेटिकली अच्छा हो जाएगा। ठीक है, ओके, चलो सबसे पहले हम लोग डालते हैं हेडिंग जिसका नाम है दोस्तों प्रॉब्लम। ठीक है, प्रॉब्लम सेट नंबर 1। पहला प्रॉब्लम सेट हम लोग कराने जा रहे हैं इस पर्टिकुलर मैथ्स के, 5th के मैथ्स का, जो कि पहला ही चैप्टर का है, तो इसको हम लोग सॉल्व करवाते हैं आपके लिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले क्या डालेंगे, हेडिंग, दैट इज नंबर 1। सबसे पहला क्वेश्चन आपको पूछा है, write, write all the numbers. क्या पूछा है आपको कि write all the numbers from 1 to 20 using Roman number, यानी कि आपको एक से लेके all the Roman numbers जितने भी रोमन नंबर्स है कहां से कहां तक, फ्रॉम वन से लेके ट्वेंटी, ये लिख के दिखाना है। तो लिख के दिखा देंगे हम लोग, बहुत सिंपल है। चलिए शुरुआत करते हैं, कैसे लिखेंगे देखो। सबसे पहले वन कैसे लिखते हैं, this is one comma this is two, this is three, जैसे मैंने बताया था आपको याद आ रहा होगा, थ्री हो गया ये थ्री, ठीक है। उसके बाद क्या आता है दोस्तों, फोर, फोर को कैसे लिखते हैं, वन और फाइव, ये हो गया फोर, ठीक है। उसके बाद फाइव को वी लिखते हैं, फाइव हो गया। उसके बाद सिक्स को वी और आगे वन, सिक्स हो गया। उसके बाद सेवन के लिए वी और दो लाइन, ये हो गया सेवन। समझ में आ रहा है दोस्तों, बहुत ईजी जा रहे हैं। सेवन के बाद क्या आता है, सेवन के बाद क्या आता है, एट। तो एट को कैसे लिखेंगे, वी और वन टू थ्री लाइन, ये हो गया एट। नाइन के लिए कैसे लिखते हैं, वन और एक्स, दिस इज नाइन. टेन के लिए हम लोग एक्स लिखते हैं, ये हो गया टेन। अब देखो उसके आगे का कैसे लिखेंगे, ध्यान से देखना दोस्तों, आगे का कैसे लिखना है, टेन हो गया तो टेन के आगे वन लगा दो तो इलेवन बन गया, टेन के आगे टू लगा दो तो ये ट्वेल्व हो गया, टेन के आगे थ्री लगा दो तो ये हो गया थर्टीन। देखो कितना इजी जा रहा है, बहुत सिंपल है, याद रखना इसको। थर्टीन हो गया। फोर्टीन कैसे लिखेंगे, टेन के आगे फोर लगा दो, ये हो गया फोर्टीन। तो उसके बाद फिफ्टीन लिखना है, यानी कि टेन के आगे फाइव लगा दो, ये हो गया फिफ्टीन। टेन के आगे सिक्स लगा दो, ये हो गया सिक्सटीन। फिर उसके बाद टेन के आगे सेवन लगा दोगे तो ये हो जाएगा सेवनटीन। फिर टेन के आगे अगर एट लगा दोगे, वन टू थ्री, ये हो जाएगा एटीन। नाइनटीन कैसे लिखोगे, नाइनटीन के लिए टेन और नाइन, ये हो गया नाइनटीन, समझ में आ रहा है। और ट्वेंटी के लिए आपको दो बार एक्स लगा दो, ये हो गया आपका ट्वेंटी। कितना सिंपल है दोस्तों इसको लिखना। तो आपको जो पहला क्वेश्चन पूछा था कि आपको लिखना है write all the Roman number, जितने भी रोमन नंबर्स एक से बीस तक आते हैं वो आपको लिख देना है सीक्वेंस में लाइन से। तो आपने लिख लिया, जो कि बहुत सबसे सिंपल मुझे लगता है क्वेश्चन होगा। और अगर आपको ऐसा कोई क्वेश्चन पूछता है तो यार आप तो चुटकी बजाते ही एग्जाम में उसका आंसर लिख पाओगे, इतनी मेरी गारंटी है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि होगा क्वेश्चन नंबर टू हमारा इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम सेट का। ठीक है, तो इसको मिटा दो फटाफट से। ठीक है, आप लोग लिख दिया उसको नोट डाउन कर सकते हो, वीडियो को आप पॉज करोगे तो आप लिख पाओगे, नोट डाउन कर लेना। ठीक है, या फिर आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो डायरेक्टली। ठीक है, एंड आप सभी आजकल तो बहुत स्मार्ट हो गए हो तो कोई भी परेशानी नहीं होगी। तो चलते हैं अगले की तरफ, क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। ठीक है, इसको मिटा देता हूं। ठीक है, बहुत स्मूथली जा रहे हैं हम लोग, कोई परेशानी मुझे नहीं लगता आपको होगी दोस्तों यहाँ पे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू भी आपके लिए करा देंगे, बहुत मजेदार क्वेश्चन है। Question number two, question number two क्या पूछा है हम लोग को देख लेते हैं। सबसे पहले आप देखोगे अपने बुक में भी, तो क्वेश्चन नंबर टू दिया है कि write the numbers using international number, यानी कि आपको क्या लिखना है, जो रोमन नंबर दिया रहेगा उसका इंटरनेशनल नंबर में कन्वर्ट करके लिखना है। Write Roman number into international number, ठीक है, इंटरनेशनल नंबर में उसको कन्वर्ट करके लिखना है। बहुत सिंपल है, लिख सकते हैं। कैसे लिखेंगे, नंबर वन क्या दिया है आपको, नंबर वन आपको दिया है फाइव, ठीक है ना। पांच को हम लोग क्या बोलते हैं इंटरनेशनल नंबर में, फाइव, ठीक है ना, यही है, ठीक है ना, सिंपल है। उसके बाद आपको दिया हुआ है दूसरा, दूसरा दिया है आपको यहाँ पे ये वाला। अब मुझे बताओ कि ये वाला कौन सा है, ये वाला कौन सा है, इसको क्या बोलते हैं, सेवन बोलते हैं। यार कितना सिंपल है यार, कितना सिंपल है, इससे सिंपल कुछ हो सकता है क्या? आपको सभी मैंने सिखा दिया, ट्वेंटी तक सिखा दिया यार, उसके आगे के भी सिखा दिया, तो आप तो यार कर ही पाओगे, बस देख के पहचानना है कि ये क्या लिखा है, ठीक है ना। ये बताओ कितना नंबर है, ये बताओ कितना नंबर है, कितना है यार, टेन है यार, बहुत सिंपल है। उसके बाद फोर्थ वन, चौथा क्या दिया हुआ है, उसके बाद दिया हुआ है हमारा उसके बाद दिया है हमारा, उसके बाद ऐसा नंबर दिया है, ये वाला आई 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 ऐसा वाला, इसको क्या बोलते हैं, ठीक है। ये देखो टेन इलेवन ट्वेल्व थर्टीन, क्या दिया हुआ है, थर्टीन दिया हुआ है, काउंट करके भी आप लिख सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट हमको दिया हुआ है यहाँ पे एक्स दिया हुआ है और ये ऐसा दिया हुआ है, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं बताओ यार, बहुत सिंपल है, टेन और आगे फोर यानी कि फोर्टीन, बहुत सिंपल है। नेक्स्ट अगर बात करें क्या दिया है हम लोग को, ठीक है, ये टेन दिया है और उसके आगे इस प्रकार दिया है, तो इसको क्या बोलते हैं, सिक्सटीन, बहुत सिंपल है, टेन फाइव और ये वन सिक्स, तो टेन और सिक्स सिक्सटीन हो गया। लास्ट में कुछ नंबर्स और दिए हैं यहाँ पे, बहुत ही इंटरेस्टिंग, ठीक है। नेक्स्ट अगर बात करें तो हमें एक ऐसा वैल्यू दिया हुआ है, ठीक है, आ, ऐसा दिया हुआ है, तो इसको क्या बोलोगे, इसको क्या बोलते हैं बताओ, इसको क्या बोलते हैं, टेन फाइव और ये थ्री, तो फाइव थ्री एट हो गया और ये टेन एटीन, यानी कि ये एटीन दिया हुआ है। इस तरह से आप काउंट करके लिख सकते हो। और लास्ट में एक, एक और चीज दिया है कंफ्यूज करने के लिए इस प्रकार से, ये क्या है, तो यार सिंपल है यार, नाइन है और क्या है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये भी चीज आपको समझ में आ गया होगा, बहुत सिंपल है, क्लियर है। तो इसको भी आप वीडियो को पॉज करके नोट डाउन कर लो नोटबुक में या फिर स्क्रीनशॉट ले लो। चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि है क्वेश्चन नंबर थ्री, ठीक है। अब आपको जो है नंबर्स दिए रहेंगे और आपको रोमन नंबर में लिखना है, बहुत सिंपल है, ठीक है। नंबर्स दिए हैं, इंटरनेशनल नंबर में दिया है और आपको रोमन नंबर में लिखना है क्वेश्चन नंबर थ्री में, ठीक है। तो चलो इसको भी सॉल्व कर लेते हैं फटाफट से, बहुत ही मजेदार है, ठीक है। और मुझे नहीं लगता दोस्तों इससे सिंपल कोई क्वेश्चन होगा। तो राइट इन रोमन नंबर, ठीक है, रोमन नंबर में लिखना है। तो चलो देखते हैं क्या क्या दिया हुआ है, ठीक है। नंबर वन क्या दिया है आपको, यहाँ पे दिया हुआ है उन्होंने नाइन, तो नाइन को क्या बोलते हैं रोमन नंबर में, कैसे लिखोगे, दिस इज द नाइन, ठीक है, बहुत सिंपल है। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है इसी में आपको सेकंड, इसको क्या लिखेंगे, टू है, दो बना दो, खत्म। समझ में आ रहा है कितना सिंपल है, ठीक है। ऐसे ही बहुत सारे हैं, तो कुछ आपके लिए मैं होमवर्क भी दे रहा हूँ, चलो आपके लिए कुछ कुछ होमवर्क देता हूँ। सेवनटीन को आप कैसे लिखोगे ये लिख के दिखाओ इसमें, ये आपके लिए होमवर्क दे रहा हूँ, ठीक है। सेवनटीन को लिख के दिखाओ। उसके बाद आपको लिखना है फोर को कैसे लिखते हैं वो लिख के दिखाओ। उसके बाद आपको लिखना है इलेवन को कैसे लिखते हैं ये लिख के दिखाओ होमवर्क में, ठीक है। और उसके बाद एटीन को कैसे लिखते हैं ये मैं आपके लिए होमवर्क दे रहा हूँ, ठीक है। बॉक्स में आपको लिखना है रोमन नंबर की सेवनटीन को कैसे लिखते हैं, फोर को कैसे लिखते हैं, ठीक है। तो ये आप लोग को होमवर्क है, आप लोगों को क्या करना है, अपने नोटबुक में इसका आंसर लिखना है और जो भी आएगा तो आपको सही आया कि नहीं आया, आपको करने आया कि नहीं आया, प्लीज हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा कि यस सर हमें करने आया, नहीं आया तो कोई बात नहीं, हम प्रैक्टिस दोबारा से करवा लेंगे, या फिर आप जो है वीडियो को स्टार्टिंग में देख के अच्छे से समझ भी सकते हो, ठीक है। और एक आखिरी क्वेश्चन है उसको भी मैं करवा लेता हूं, जिसका नाम है क्वेश्चन नंबर फोर, तो उसको भी ध्यान से देख लो दोस्तों, फिर हमारा ये जो आज का जो लेक्चर है ये हो जाएगा खत्म, ठीक है। तो चौथा जो क्वेश्चन है इसमें आपको बात करना है राइट द फॉलोइंग राइट और रॉन्ग, ठीक है ना। ये जो सेंटेंस आपको दिए हुए हैं वो राइट है कि रॉन्ग है वो आपको बताना है, ठीक है। राइट है कि रॉन्ग है ये आपको बताना है, बहुत सिंपल है बताना, ठीक है ना। सबसे पहले आपको दिया है कि ना फोर को हम लोग क्या बोलते हैं पता है, फोर को ऐसा दिया हुआ है, तो ये बताओ मुझे राइट है कि रॉन्ग है? फोर को ऐसा लिखते हैं क्या? थ्री नहीं, गलत है ये, तो ये क्या हो जाएगा? रॉन्ग। इस तरह से आप लिख सकते हो, ठीक है। अगला जो है वो आपको दिया हुआ है सिक्स को कैसे लिखते हैं, तो ये सिक्स को ऐसा लिख के भी दिखाया, राइट है कि रॉन्ग है? राइट है, लिख दो राइट ऐसा, ठीक है। वैसे और भी बहुत सारे हैं। एट को कैसे लिखते हैं, इस प्रकार उन्होंने दिया है, ऐसा दिया हुआ है। एट को ऐसा लिख सकते हैं क्या? रॉन्ग है ना, ऐसा कुछ होता ही नहीं है, ज्यादा से ज्यादा एक लाइन होगा उसके पहले, उसके आगे नहीं लिख सकते, यानी कि ये रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। ये हमारा क्या हो जाएगा? रॉन्ग हो जाएगा। तो वैसे और भी क्वेश्चन है, ये भी आपको मैं दे रहा हूं कि सिक्सटीन को यहां पे उन्होंने लिखा है इस तरह से, तो ये राइट है कि रॉन्ग है वो हम लोग को बताना है। और एक और क्वेश्चन है, फिफ्टीन को हम लोग ऐसा लिख सकते हैं क्या? फाइव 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 ऐसा लिख सकते हैं क्या? तो ये दोनों क्वेश्चन राइट आएगा कि रॉन्ग होगा, प्लीज हमें कमेंट करके जरूर से बताइएगा क्या आएगा लास्ट के दो क्वेश्चन। ये आप लोग के लिए होमवर्क दे रहा हूं दोस्तों, ठीक है। तो इसी के साथ हमारा ये जो प्रॉब्लम सेट है जिसका नाम है प्रॉब्लम सेट नंबर वन, ये होता है समाप्त दोस्तों। और इसी के साथ हमारा जो आज का lecture video है ये भी होता है समाप्त। तो पूरा का पूरा कंप्लीट एक चैप्टर जिसका नाम है Roman Numerals, ये हमने आज के ही इस लेक्चर में कंप्लीट कर दिया है। और उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो आज के लिए इतना ही, ऐसे ही और भी वीडियोस हम लेकर आते रहेंगे आपके लिए, और आपका मैथ्स का और साथ ही में साइंस के भी वीडियोस हम शुरू करने वाले हैं, तो आपको हर चीज मजा आएगा करने में। साइंस मतलब आपका जो ईवीएस है दोस्तों, ईवीएस पार्ट वन पार्ट टू हर चीज हम लोग शुरू करने वाले हैं। तो बस बने रहिएगा हमारे इस चैनल में और ढेर सारा प्यार दीजिएगा। तो बस आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज हमें कमेंट करके बताना, और आपको अच्छा लगा है कि नहीं वो भी हमें बताना, अपनी हॉनेस्ट रिव्यूज हमें जरूर से देना। और अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक बटन को जरूर से प्रेस कर देना। जस्ट नीचे एक छोटा सा लाइक बटन होता है दोस्तों, दबा दो उसको, प्रेस कर दो दोस्तों। एंड अगर आपने ये चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो, अगर पहली बार देख रहे हो हमारे चैनल को और आपको पता नहीं हमारे चैनल के बारे में, तो बता दूं दोस्तों, हमारा एक ऐसा चैनल है जो Maharashtra Board के स्टूडेंट्स के बारे में बहुत सोचता है, हर एक कंटेंट देता है, साइंस के, मैथ्स के वीडियो, कुछ ट्रिक्स के वीडियो, अंडरस्टैंडिंग के वीडियो, कंसेप्चुअल नॉलेज के वीडियो एंड बहुत सारे अपडेट्स के वीडियोस भी देता रहता है। तो आप चेक कर लो हमारे प्लेलिस्ट में जाके, बहुत सारे वीडियोस की भरमार आपको मिलेगी। तो बस आप चैनल को जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, साथ में दोस्तों बेल आइकन को प्रेस कर देना, क्योंकि हम जब वीडियोस को अपलोड करेंगे ना आप लोग को नोटिफिकेशन मिल जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you so much and good bye.